नमस्कार शिक्षक साथियों, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे आपका आज का भागलपुर जिले का जो है उन्नीस पेपर है, जिसमें यहाँ पर शिक्षकों के ई शिक्षा कोष पोर्टल पे जो आपके ऑनलाइनattendance है उसमें यहाँ पर सख्ती को लेकर जो है वो दिया गया है कि मैसेज Alert से यहाँ पर शिक्षक होंगे उनके यहाँ पर हाजिरी का निगरानी जो है वो किया जाएगा। और जो भी शिक्षक अपना ऑनलाइन उपस्थिति जो है वो नहीं बनाते हैं तो उनके पास इस तरीके का जो आपका Alert वाला मैसेज है वो यहाँ पर आपका जो है भेजा जाएगा। और इसमें आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो ना सिर्फ ये आपका भागलपुर ज़िले के लिए है, बल्कि यहाँ पर आपका बोला गया है कि अब यहाँ पर भागलपुर समेत पूरे प्रदेश के जितने भी आपके सरकारी विद्यालय हैं तो उन विद्यालय में जो भी यहाँ पर पदस्थापित शिक्षक हैं तो उन शिक्षकों की ऑनलाइन उपस्थिति में यहाँ पर जो आप लोग का निगरानी होगा वो यहाँ पर मैसेज Alert का जो आपका व्यवस्था है वो यहाँ पर आपका जो है किया गया है। और ये जो आपका मैसेज Alert का व्यवस्था है राज्य मुख्यालय की ओर से किया गया है, ऐसा नहीं कि जिले मुख्यालय की तरफ से आपके जो है वो दिए गए कि किसी जिले में आपका मैसेज जाए और किसी जिले में आपका यहाँ पर मैसेज जो है वो ना जाए। तो राज्य मुख्यालय की तरफ से इस तरीके का Alert वाला जो मैसेज है उसका यहाँ पर व्यवस्था जो है वो किया गया है। और नीचे आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बोला गया कि जो आपका ई शिक्षा कोष पोर्टल पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर इस तरीके का जो मैसेज है वो भी यहाँ पर आपका आना जो है वो शुरू हो गया है। क्योंकि कई सारे शिक्षकों का आपने देखा था जो कि इसको लेकर हमने बात भी किया था कि इस तरीके से जो आप लोग के पास मैसेज है वो यहाँ पर आपका जो है वो आ रहा है। और नीचे देखेंगे तो इससे यहाँ पर जो आपका वेतन है वो भी यहाँ पर आपके भुगतान जो है वो किए जाएंगे कि किस तरीके से कितना यहाँ पर ई शिक्षा कोष पोर्टल पर आपके जो अटेंडेंस है वो यहाँ पर आपके ऑनलाइन जो है वो कंप्लीट है। उसी को लेकर यहाँ पर आपके बोले गए हैं कि आपके पास इस तरीके का मैसेज आया होगा कि आज आपने ई शिक्षा कोष पोर्टल के माध्यम से आप अपनी जो उपस्थिति है वो आप यहाँ पर जो है वो दर्ज नहीं किए हैं और आप यहाँ पर नियमित रूप से आप अपनी उपस्थिति बनाइए ताकि एक अक्टूबर को यहाँ पर वेतन भुगतान में यहाँ पर आपको किसी भी तरीके का जो परेशानी है वो यहाँ पर आपका जो है वो ना हो। अब इसमें देखिए यहाँ पर जो मैसेज है उसके यहाँ पर बोला जा रहा है कि एक अक्टूबर को होने वाले वेतन भुगतान, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि एक अक्टूबर को जो आपका वेतन दिया जाएगा वो यहाँ पर आपके सितंबर माह का जो वेतन होगा वो यहाँ पर आपके जो है वो दिए जाएंगे। तो इसके मतलब मैसेज से मैसेज का यहाँ पर अर्थ यही हुआ कि सितंबर महीने का जो आप लोग को सैलरी दिया जाएगा ये शिक्षा कोष पोर्ट कोष पोर्टल पे जितना आपके ऑनलाइनattendance रहेंगे उतना ही यहाँ पर क्या होगा कि आपको सैलरी एक अक्टूबर को जो है मिलेगा। हालांकि आगे इसको लेकर आपके मतलब अलग तरीके से दिए गए हैं कि अक्टूबर से ऐसा होगा, बल्कि यहाँ पर सितंबर से ऐसा आपका नहीं होगा। अक्टूबर महीने में जितना आपके ई शिक्षा कोष पोर्टल पर आपके ऑनलाइनattendance कंप्लीट रहेंगे उतने ही दिन का जो आपका वेतन होगा वो यहाँ पर आपके भुगतान जो है वो किए जाएंगे। तो उसको लेकर यहाँ पर आपके दिए गए हैं। और मैसेज भेजे जाने के बाद यहाँ पर जो आपकी ऑनलाइन उपस्थिति है उसके प्रति यहाँ पर जो शिक्षक हैं उन उनमें यहाँ पर जागरूकता जो है वो देखी जा रही है। हालांकि बहुत सारे जो शिक्षक हैं वो अपना ई शिक्षा कोष पोर्टल पे अपना जो अटेंडेंस है वो यहाँ पर कंप्लीट जो है वो कर रहे हैं। और बहुत सारे शिक्षकों का नेटवर्क वगैरह का इशू है या फिर आपके टेक्निकल वगैरह का इशू है या फिर लोकेशन वगैरह का इशू है, तो उनके तरफ से वो अपना जो अटेंडेंस है वो यहाँ पर कंप्लीट जो है वो नहीं कर पा रहे। लेकिन उनके तरफ से पूरा यहाँ पर कोशिश किया जा रहा है कि हम समय पर विद्यालय पहुँचें और जो अपना अटेंडेंस है वो भी हम यहाँ पर जो है वो कंप्लीट करें। और उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपका बोला गया कि शिक्षा विभाग ने जितने भी आपके जिला शिक्षा विभाग हैं उनके यहाँ पर निर्देश दिए हैं कि ये जो आपका ऑनलाइनअटेंडेंस है इसमें यहाँ पर सख्ती से ये आपका पालन जो है वो करा जाए। और उसके साथ ही आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बोला गया कि यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपके दिए गए कि नेटवर्क की समस्या को लेकर या फिर शिक्षकों को ऑनलाइन उपस्थिति में किसी भी तरीके का आपका यहाँ पर समस्या या फिर दिक्कत वगैरह होता है तो इसका जो निपटारा है वो यहाँ पर प्राथमिकता के साथ जो है वो किया जाना चाहिए। और देखिए आपके पास भी इस, इसको लेकर कोई आपका शिकायत वगैरह है तो अभी इस चीज़ को लेकर जो है वो ध्यान रखिएगा। ऐसा नहीं कि आप रजिस्टर पे अपना अटेंडेंस वगैरह जो है वो कंप्लीट कर रहे हैं और आपका इस शिक्षा कोष पोर्टल पे जो आपके अटेंडेंस है वो यहाँ पर आपके कंप्लीट नहीं हो रहे हैं। पता चले जब आप लोग को यहाँ पर सैलरी दिया जाए तो उतना दिन का सैलरी जब कट जाएगा तो फिर आप यहाँ पर बाद में बहुत ज़्यादा परेशान होंगे और उस टाइम पर आपके किसी भी तरीके का जो समस्या वगैरह रहेगा उसका यहाँ पर समाधान नहीं हो पाएगा। और इस जिले को लेकर देखेंगे यानी भागलपुर जिले को लेकर, तो यहाँ पर आपके दिए गए कि इस जिले में यहाँ पर जो ऑनलाइन उपस्थिति बनाने का जो भी यहाँ पर स्टेटस है वो यहाँ पर आपके असंतोषजनक है। और इस ज़िले के आप यहाँ पर देखेंगे तो इस ज़िले के जो भी यहाँ पर जिला शिक्षा विभाग हैं उनके तरफ से यहाँ पर आपके बोले गए हैं कि इस ज़िले में कोई भी जो शिक्षक हैं जिनको यहाँ, जिनको यहाँ पर ऑनलाइनअटेंडेंस में किसी भी तरीके का मतलब समस्या वगैरह हो रहा है तो विभाग को इसकी जो जानकारी है वो यहाँ पर आपके जो है वो दे दी जाए और उसका यहाँ पर प्राथमिकता के आधार पर इसका जो निदान होगा यानी समस्या का जो समाधान होगा वो यहाँ पर आपके जो है वो किए जाएंगे। जो कि इस चीज़ को लेकर हमने स्टार्टिंग में बोला था कि आप किसी भी ज़िले में हो, आपको ऑनलाइनअटेंडेंस में किसी भी तरीके का समस्या हो तो या तो आपका जो प्रखंड शिक्षा कार्यालय हो या फिर आपका जो जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय हो, वहाँ पर इसकी जो सूचना है आप यहाँ पर बराबर देते रहिए, ताकि पहले से आप सूचना देते रहेंगे तो यदि मान लीजिए बाद में आप लोग का वेतन वगैरह कटा या फिर इस शिक्षा कोष पोर्टल पर जितना आपके अटेंडेंस है उसी के उतना ही आपका वेतन मिला तो आप अपने समस्या को पहले ही दिए रहेंगे तो यहाँ पर संभावित है कि आप लोग का जो वेतन कटेगा उसको भी यहाँ पर बाद में आपका भुगतान वगैरह जो है वो कर दिया जाएगा। तो इसकी जो सूचना है यानी जो जानकारी है आप यहाँ पर शिक्षा विभाग को, जो भी आपके जिले के शिक्षा विभाग होंगे उनके पास ये अपना सूचना जो है वो दे सकते हैं। और इसमें यहाँ पर दिया गया कि इस जिले से 500 से ज़्यादा यहाँ पर ऐसे शिक्षक हैं जो यहाँ पर ऑनलाइन जो अपना अटेंडेंस है वो यहाँ पर जो है वो कंप्लीट नहीं कर पा रहे हैं। आप यहाँ पर अलर्ट का जो मैसेज है उसकी संख्या को लेकर जो है वो देख सकते हैं। यहाँ पर आपका बोला गया कि 5 अलर्ट का मैसेज आने के बाद यदि आप यहाँ पर अपना जो अटेंडेंस है ऑनलाइन आप यहाँ पर इस शिक्षा कोष पोर्टल पर नहीं बनाते हैं तब ऐसे कंडीशन में जो आप लोग का वेतन होगा उसकी यहाँ पर कटौती जो है वो की जाएगी। तो आप इसको लेकर जो है वो देख लीजिएगा। यदि आपके पास एक दो मैसेज यहाँ पर आया है तो उससे यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होगा। यदि आपके पास 5 अलर्ट आपका आ गया, 5 अलर्ट का मतलब 5 दिन अपना जो ऑनलाइनअटेंडेंस है आप यहाँ पर नहीं बनाए और उसके बाद आप यहाँ पर उसके बाद जब छठवां में आप अपना ऑनलाइनअटेंडेंस नहीं बनाते हैं तब ऐसे कंडीशन में क्या होगा कि जो आपका वेतन होगा वो यहाँ पर आपके कटौती जो है वो कर दिए जाएंगे। तो इसको लेकर भी आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा। यहाँ पर आपका बोला गया कि अक्टूबर से ऑनलाइन हाजिरी के आधार पर ही जो वेतन होगा वो यहाँ पर आपके दिए जाएंगे, यानी अक्टूबर से इसका और ज़्यादा सख्ती से जो है पालन किया जाएगा कि जितने दिन का आपका ऑनलाइनअटेंडेंस बनेगा उतना ही दिन का जो आपका सैलरी होगा वो यहाँ पर आपके जो है वो दिए जाएंगे। और यहाँ पर जो आपके डीपीओ स्थापना आपके भागलपुर के हैं तो उनके तरफ से भी यही बोला गया है कि 1 अक्टूबर से यहाँ पर इस शिक्षा कोष पोर्टल पे जिस तरीके से आपके ऑनलाइनअटेंडेंस रहेंगे उसी के आधार पर यहाँ पर जो वेतन होगा वो यहाँ पर आपके भुगतान जो है वो किए जाएंगे। तो ये ना सिर्फ आपके भागलपुर जिले के लिए है बल्कि सभी जिले में, चाहे आप लोग का पोस्टिंग किसी जिले में हो, सबके लिए है, क्योंकि यहाँ पर शिक्षा विभाग बिहार सरकार का सख्त सभी जिलों को आदेश है कि इस तरीके से इस शिक्षा कोष पोर्टल पे जो यहाँ पर आपके ऑनलाइनअटेंडेंस है उसके यहाँ पर सख्ती से जो है पालन करा जाए। कुछ जिले ऐसे हैं जहाँ पर इसका विशेष तौर पर आपके ध्यान जो है वो रखे जा रहे हैं। बाकी इसके अलावा बहुत सारे ऐसे भी जिले हैं जहाँ पर उसी तरीके से आप यहाँ पर देखेंगे तो इग्नोर जो है आपका कर दिया जा रहा है। लेकिन जब यहाँ पर शिक्षकों का वेतन कटौती होगा फिर वो लोग यहाँ पर क्या करेंगे कि अलर्ट में होंगे और इस पर प्रमुखता के तौर पे वो यहाँ पर काम करेंगे। लेकिन आपके पास पहले से ही इस चीज़ के बारे में जानकारी है कि आपका जो अगले महीने का जो वेतन भुगतान होगा इस शिक्षा कोष पोर्टल पे जितना अटेंडेंस रहेंगे उसी के हिसाब से ही आप लोग का वेतन भुगतान होगा। तो आप इस चीज़ को विशेष तौर पे आप यहाँ पर ध्यान रखिए ताकि आप लोग का जो भी यहाँ पर वेतन कटौती है वो यहाँ पर आपका ना हो कि विद्यालय में आप जा रहे हैं लेकिन इस शिक्षा कोष पोर्टल पर आपका अटेंडेंस ना होने के कारण आप लोग का यहाँ पर जो वेतन है वो यहाँ पर आपका जो है कट गया। तो अभी के लिए तो मात्र इतना ही अपडेट है। बाकी इसके संदर्भ में जैसे ही आपकी अपडेट या फिर नोटिस वगैरह आपके आते रहते हैं, आप सभी लोगों को पता होगा कि हम इस platform Right to Education India जो शेयर कर ही देते हैं। और अभी तक इस चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करते बेल आइकन को प्रेस जो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.